हेलो दोस्तों, आज मैं आपको robert greene की book the 48 laws of power में से 4 ऐसे laws बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप पावरफुल और चालाक बन जाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Law number 1, always say less than necessary. 1825 में निकोलस वन जब रसिया के राजा बने तब वहां कई दंगे चल रहे थे, तो राजा ने दंगे करने वाले लीडर को फांसी देने का हुक्म दिया। जब राजा के आदमियों ने उस मुजरिम को फांसी देने के लिए चढ़ाया और उसे फांसी मिलने ही वाली थी, लेकिन उसी वक्त फंदे की रस्सी टूट जाती है और वह मुजरिम जमीन पर गिर जाता है। उस जमाने में किसी मुजरिम के फंदे की रस्सी टूटना ऊपर वाले का चमत्कार माना जाता था और अक्सर मुजरिम को छोड़ दिया जाता था। इसलिए राजा के आदमी तुरंत राजा के पास गए और पूरी बात बताई। राजा उस मुजरिम को छोड़ने की सोच ही रहे थे कि राजा के किसी एडवाइजर ने उन सिपाहियों से पूछा कि वो मुजरिम जमीन पर गिरने के बाद कुछ बोला था क्या? तब सिपाहियों ने कहा कि हाँ, वो बोल रहा था कि राजा एक ढंग की रस्सी नहीं बनवा सकता तो राजा के खाक चलाएगा। ये सुनकर राजा ने आदेश दिया कि अगर ऐसा है तो उसको दिखाते हैं हम क्या कर सकते हैं, और उसी वक्त राजा ने मुजरिम को मार दिया। बताने की जरूरत नहीं है कि अगर रस्सी टूटने पर वो अपना मुंह बंद रखता तो वो बच जाता। कहा जाता है कि कमान से निकला हुआ तीर, बंदूक से निकली हुई गोली और मुंह से निकले हुए लफ्ज कभी वापस नहीं आते। यह लॉ भी हमें यही सजेस्ट करता है कि जरूरत से कम बोले। ज्यादातर लोग एक ओपन बुक की तरह होते हैं, उनको जो भी फील होता है वो बोल देते हैं और हमेशा अपना ओपिनियन देने के लिए अपॉर्चुनिटी ढूंढते रहते हैं। इसलिए अपने जुबान पर लगाम रखे और जरूरत से कम बोले। Law number 2, win through your action, never through argument. एक राजा को एक किले पर हमला करा के उसका दरवाजा तोड़ना था, तो उसने अपने आदमियों को कहा कि जाओ जाके जहाज बनाने वाले कारखाने से लोहे का सबसे बड़ा खंभा लेकर आओ। जब राजा के आदमी जहाज बनाने वाले कारखाने पहुंचे तो वहां के इंजीनियर ने कहा कि इस काम के लिए बड़ा नहीं, छोटा खंभा ठीक रहेगा। राजा के आदमियों ने उस इंजीनियर को समझाया, पर इंजीनियर ने राजा के आदेश मानने की बजाय टेक्निकल रीजन देते हुए उन्हें छोटा खंभा दे दिया, जो एक्चुअली सही भी था। पर इससे राजा को गुस्सा आ गया और उसने किले के दरवाजे को तोड़ना छोड़कर इंजीनियर को सजा देना जरूरी समझा, क्योंकि उसने राजा की बात नहीं मानी थी। इस वजह से राजा ने उस इंजीनियर को अपने राज्य में तब तक दौड़ाया जब तक वो मर नहीं गया। अगर इंजीनियर ने राजा के खिलाफ बहस करने की बजाय सिर्फ इतना कहा होता कि आप बड़ा खंभा ले जाओ और मेरी रिक्वेस्ट पर छोटा खंभा भी ले जाओ, अगर आपका काम बड़े खंभे से हो जाता है तो बहुत अच्छा, और अगर उससे काम ना हो तो आप छोटा खंभा इस्तेमाल कर सकते हो ताकि आपका समय बच पाए। ऐसा करने पर राजा पहले बड़े खंभे का इस्तेमाल करता और फेल होने के बाद छोटा खंभे का इस्तेमाल करता और सफल हो जाता। इससे राजा इंजीनियर के सोचने के तरीके से खुश भी होता और उसका सम्मान भी करता। देखो, आपके बॉस या हायर ऑफिसर इस बात की परवाह नहीं करते कि आप सही हो या गलत, वो बस अपनी बात मनवाना चाहते हैं। अगर आप पावरफुल लोगों की बात नहीं मानोगे तो वो किसी को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसलिए अपनी हायर अथॉरिटी से कभी बहस ना करें। आपने यह तो सुना ही होगा कि action speak louder than word, और ये लॉ भी हमें यही सिखाता है कि एक ही बात को हजार बार रिपीट करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उस काम को एक बार करके दिखाने से बहुत फर्क पड़ता है। अगर आप छोटे मोटे आर्गुमेंट जीतने से अपने आप को पावरफुल दिखाने की कोशिश करते हो तो यह आपकी बेवकूफ़ी होगी। पावरफुल लोग कभी भी दूसरों से आर्गुमेंट नहीं करते, बल्कि वो अपने एक्शन से जीतते हैं। तो आपको भी ऐसा ही करना है। अगर आप रिस्पेक्ट चाहते हो तो बहस करने की बजाय सही एक्शन लीजिए, फिर आपको भी रिस्पेक्ट मिलने लगेगी। Law number third, think as you like but behave like others. एक बार क्या हुआ, जब इटालियन मूर्तिकार माइकल एंजेलो को फ्लोरेंस के मेयर ने उसने बनाए हुए स्कल्पचर के बारे में बोला कि तुमने ये मूर्ति तो अच्छी बनाई है, पर इस मूर्ति की नाक काफी बड़ी लग रही है, तुम्हें इसे और छोटी कर देनी चाहिए। तभी इस पर माइकल एंजेलो ने उनसे बहस करने की बजाय वो स्कल्पचर के पास गए, अपने औजार उठाए और चुपके से साथ में थोड़ी मिट्टी भी उठाई और उस मूर्ति के नाक के पास जाकर दिखावा करते हुए अपने औजार चलाए और थोड़ी मिट्टी जमीन पर गिरा दी, ऐसा दिखाते हुए कि उसने नाक छोटी कर दी है। इसके बाद मेयर को मूर्ति से थोड़ा दूर ले गए और पूछा कि अब नाक कैसी लग रही है। तो मेयर ने खुशी खुशी कहा कि हाँ, अब नाक परफेक्ट लग रही है। माइकल एंजेलो को पता था कि वो मेयर मूर्ति के एकदम नीचे खड़ा था जिससे नाक बड़ी दिखेगी। फिर भी उसने बहस नहीं की, क्योंकि चाहे वो बहस जीत भी जाता तब भी मेयर खुश नहीं होता और उसकी दुश्मनी बढ़ जाती। देखो, ऐसी कई चीजें होगी जिस पर आप तो बिलीव करते हो लेकिन दूसरे उस चीज पर बिलीव नहीं करते होगे। उस पर आप ये लॉ अप्लाई कर सकते हो कि आपको जो चीज सही लगती है उस पर आप बिलीव करो, बट बिहेव दूसरे की तरह करो। इसलिए आप लोगों को वही सुनाओ जो वो सुनना चाहते हैं और उनको वही दिखाओ जो वो देखना चाहते हैं। अपने विचार सिर्फ उन्हीं लोगों को बताइए जो उसमें विश्वास करते हैं। Law number 4, use absence to increase respect and honour. अगर आपने कभी नोटिस किया हो तो जब भी किसी पार्टी में कोई सेलिब्रिटी आते हैं तो आते ही वो 5 मिनट में वापस भी चले जाते हैं, खाना खाने के लिए भी नहीं रुकते। वो कहते हैं कि उन्हें अगले प्रोग्राम में जाना है, जबकि उनका कोई अगला प्रोग्राम होता ही नहीं है। वो बस ज्यादा अवेलेबल रहकर अपनी वैल्यू गिराना नहीं चाहते। यही पावर का लॉ नंबर 4 है कि अपनी रिस्पेक्ट और ऑनर बढ़ाने के लिए अपनी एब्सेंट का प्रयोग करें। ऑथर कहते हैं कि जितना आप लोगों को नजर आएंगे और सुने जाएंगे उतने ही आप साधारण दिखेंगे। इसलिए ही तो कुछ फेमस सेलिब्रिटी टीवी एड्स नहीं करते, क्योंकि वो बार बार लोगों के सामने आके अपनी वैल्यू नहीं गिराना चाहते। दुनिया सप्लाई एंड डिमांड पर चलती है, जो भी चीज ज्यादा अवेलेबल होती है लोग उसकी वैल्यू नहीं करते। इसलिए अगर आप अपनी रेपुटेशन बढ़ाना चाहते हो तो आप कभी कभी एब्सेंट रहना सीख लो। तो ये थे the 48 laws of power book में से 4 laws जिसकी हेल्प से आप चालाक और समझदार बन सकते हो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। आपकी लाइक से हमें अगली वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है। Thanks for watching.